हेलो फ्रेंज कैसे हैं आप सब उमेद करती हूँ आप सभी बहुत अच्छे होंगे खुश होंगे दोस्तों मैं अपने वीडियो बनाने की रिकॉर्ड करने की तयारी कर रही थी तो हमेशा ऐसा होता है कि टीम जो वो तयारी करती है और मैं कुछ मेल चेक कर लेती हूँ कि कही क्या किसी मेल का कोई रिप्लाई अगर करना है तो उस पर भी हम कॉंटेंट बना सके तो बस रेंडमली मैं मेल चेक कर रही थी मुझे ऐसा लगा कि कुछ मेल ऐसी हैं जिनको बहुत लंबे टाइम से इग्नोर किया गया था और कोई वज़े थी उसको इग्नोर करने की क्यों कि ऐसी कोई important चीज उसमें नहीं होती है लेकिन लंबे टाइम से वो चीज इग्नोर हो रही थी और बार-बार मेल आ रहे थे इस तरह के topic पर तो मुझे लगा आप लोगों के साथ इस topic पर बात करनी जरूरी है क्योंकि अगर आप लोगों के साथ ही मैं बात नहीं करूंगी तो फिर मेरे videos बनाने का कोई मतलब नहीं रह जाएगा सबसे पहले तो जो mail आते हैं जिन में suggestions होते हैं मेरे content को लेकर या किसी topic को लेकर तो मैं उनको consider करती हूँ definitely उन suggestions पर मैंने काम भी किया है बहुत सारे videos भी आपके जो सुझावाई हैं उनके according मैंने बनाए भी हैं और कुछ ऐसे जो suggestions आते हैं जो unnecessary मैं inverted comma में आप इसे समझ लीजिए unnecessary suggestions है और suggestions नहीं कहूंगी एक ऐसी मन सिखता है एक ऐसी सोच है जिसके चलते ऐसी लोग इस तरह के mail करते हैं और continuous करते हैं और वो ये भी नहीं सोचते हैं कि हम जो mail कर रही हैं उसका impact क्या होगा और ये mail करना चाहिए नहीं करना चाहिए इस तरह के बाते हमें बोलनी चाहिए नहीं बोलनी चाहिए बिल्कुल नहीं सोचते हैं अब मैं बात करती हूं उस topic पर देखिए क्या होता है फीमेल पर अकसर कुछ ना कुछ टिपणियां होती रहती हैं यह आप सब जानते हैं और सबसे एहम पाद उनके पहनावे को लेकर उनके लुक्स को लेकर लोग सही गलत टिपणियां करते रहते हैं मुझे अकसर मेल आते हैं जो कि एक स्ट्रेंज बात है मेरे लिए मुझे मेल आते हैं कि आप नोन ग्लेमरिस कपड़ों में आ जाती हो तो आपके वीडियो कौन देखेगा लोग मेरे वीडियो को देखने के लिए नहीं है जिन लोगों को मेरे वीडियो देखने हैं वो गलेमर के चकर मेरे वीडियो नहीं देखेंगे अगर कॉंटेंट उन्हें पसंद आएगा अगर उन्हें मेरे वीडियो में कुछ अच्छा लगेगा तो डेफिनिटली वो दे प्रॉब्लम है अब मुझे समझ में नहीं आ रहा कि ऐसे लोग जो सिर्फ कुछ ना कुछ उल्टा सिधा देखने के लिए मेरे वीडियो देखने हैं तो सबसे पहले तो उनसे मैं कहना चाहती हूं कि आप मेरे वीडियो देखते ही क्यों है क्योंकि आपको अगर मेरे वीडियो में ग्लेमर देखना है तो सौरी यह ग्लेमर दिखाने के लिए यह मेरा चैनल नहीं है यह चैनल मेरा पॉजिटिव प्लानेट है इसका मतलब यह है कि इस चैनल पर मैं ऐसा कॉंटेंट आपके लिए लाती हूं जो कॉंटेंट आपके जि और बहुत अच्छे-च्छे कॉमेंट्स भी करते हैं तो मैं ये कहना चाहती हूँ कि इस तरह की जो मेल हैं वो दो चीजे हमें समझाती हैं एक तो ये कि हम कौन होते हैं किसी के भी पहनावे पर कॉमेंट करने वाले पहली बात तो पहनावा व्यक्ति की अपनी personal choice है क्या आप जो पहनते हैं वो किसी से पूछ कर या किसी के according पहनते हैं क्या नहीं न जो आपको पसंदाता है जैसा आपको चाही होता है पहनन आप वो ही पहनते हैं दूसरी चीज़ ये एक संकेन्ड मान सकता है ये गलत सोछ है जो महिलाओं के प्रती पहनावे को लेकर टिपनियां करत की आदत है जिन लोगों को अब मैं कहना चाहती हूं कि इस तरह कि जो लोग है उनके मेल आते हैं वो कहते हैं कि आप कोई ग्लेमरस टॉपिक पर वीडियो बनाई है या ग्लेमरस कपड़े पहन कराई है तो फिर देखिए आपके वीडियो कैसे वाइरल होंगे तो मैं यह कहना खराब नहीं है बहुत सारे लोग तो यहां तक कहते हैं कि आप सिंपल कुर्तियां डाल कर आजाती हो कौन देखेगा आपके वीडियो मुझे समझ भी नहीं आता कि आपको राइट किस नहीं दिया इस तरह का कॉमेंट करने का और अगर आप कॉमेंट कर भी रहे हैं तो लंबा वक्त लगेगा दो बाते यहां पर हैं मानसिक्ता ऐसे लोगों की ही होगी जो कहीं न कहीं अपना खाना पीना ठीक नहीं करते होंगे खाने पीने को यहां पर इन्वर्टेड कोमा में समझ येगा खाने पीने का मतलब यह नहीं कि क्या खा रहे हैं खाने पीने का मतल उट बैट रही हैं आपकी जो सरांडिंग्स हैं वो कैसी हैं वही डिसाइड करता है कि आपकी मनसिक्ता क्या होगी तो आप अपनी मनसिक्ता खुछ चेक कीजिए कि आप जिस तरह के माहुल में रहते हैं क्या वो पाजिटिव है क्या वो सही है क्या आप अपने दिमाग को सही चीज़ें फीड कर रही हैं तो आप खुछ चेक कीज़े कि आप पहिमान सिकता कैसी है दूसरी बात दो चीज़ और मैं कहना चाहते हूं कि इस पर माइंड को क्या खुराग देनी इस पर मैं बहुत जल्द वीडियो भी लेकर आऊंगी दूसरी बात ही है कि इस तरह के सजेशन्स देने के बजाए आप उन टॉपिक्स पर मुझे सजेशन्स दें जिन पर आपको वीडियो देखने हैं एक बात और यहां पर उन मेरे सा करती है लोगों तक तो मेरा सभी से यह अनुरोध है कि आप जो भी वीडियो देख रहे हैं जितने भी लोग उसे पसंद करते हैं प्लीज चैनल पर जाकर अपना फीडबेक ने आपका फीडबेक जो है वो हमारे लिए बहुत इंपर्टेंस रखता है आपका फीडबेक हमा अलत बात आप तक लेकर नहीं आएगा इस चैनल पर आपको साफ सुथरी चीज़ें मिलेंगी यह चैनल मोटिवेशनल वीडियो बनाने के लिए है पॉजिटिविटी स्प्रेड करने के लिए है आपके जीवन में सकारात्मक बदलाव लाने के लिए है तो प्लीज आप जि अभी मकसद था कि जो मेरे अच्छे वीवर्स हैं जो मेरा साथ दे रहे हैं उनका तहे दिल से शुक्रिया आपका साथ इस चैनल को चाहिए और आपके साथ की वज़े से ही चैनल दीरे दीरे आगे बढ़ रहा है बस आपसे उमीद है आप इस चैनल को और आगे बढ़ाएं और खुद भी खुश रहिए अपनों को खुश रखिये और किसी की उमीदों का उजाला बढ़ने की कोशिश करिए थैंक यू सो मच फॉर वचिंग दिस वीडियो